नमस्कार, BYJU'S exam prep IAS Hindi platform पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग 28 मई 2023 के दैनिक क्विज की चर्चा करेंगे, जो कि विभिन्न समाचार पत्रों से लिया गया है, जैसे the Hindu, Indian Express, PIB. इन सभी खबरों से हम इन प्रश्नों को निकालकर आपके लिए लाए हैं। और दोस्तों, इसमें एक हम विगत वर्षों के प्रश्न को लिया है और लास्ट में हम लोग बात करेंगे Fact of the Day की, जो कि आपके संघ लोक सेवा आयोग की परीक्षा के लिए लाभदायक सिद्ध हो सकती है। दोस्तों, प्रश्नों को शुरू करने से पहले महत्वपूर्ण सूचना है कि आज 28 मई को आप लोगों ने संघ लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा को जो दिया है, उसका प्रश्न पत्र विश्लेषण एवं चर्चा तथा अपेक्षित कट ऑफ क्या होगी, यह हमारे विशेषज्ञों द्वारा आज शाम सात बजे लाइव क्लास होगी। तो इसमें आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा भाग लीजिएगा और अपने दोस्तों को भी बताइएगा और अपना पेपर देखिएगा कि आपकी स्थिति क्या है, और उसके बाद ही मुख्य परीक्षा के लिए आप तैयार हो जाइएगा। तो आइए पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा से सही है? तो दोस्तों, इसमें जो पहला कथन दिया गया है कि एक बच्चा का अर्थ है कि एक व्यक्ति जिसने 18 वर्ष की आयु पूरी नहीं की है। दोस्तों, बाल विवाह वह है जिसमें लड़के या लड़की की कम उम्र में शादी की जाती है। यह प्रथा पुराने जमाने से हमारे देश में चली आ रही, लेकिन बच्चा एक ऐसा व्यक्ति है जो अभी 18 साल का नहीं हुआ है, यानी 18 वर्ष की आयु पूरी नहीं की है, तो ये कथन तो सत्य हो जाता है। दूसरा है, इस अधिनियम के अंतर्गत 21 वर्ष से कम आयु के पुरुष या 18 वर्ष से कम आयु की महिला के विवाह को बाल विवाह की श्रेणी में रखा जाता है। यह कथन एकदम सत्य है दोस्तों, क्योंकि एक ऐसी लड़की का विवाह जो 18 साल से कम उम्र की है या ऐसे लड़के का विवाह जिसकी उम्र 21 वर्ष से कम की है, वह बाल विवाह कहलाएगा और इसे बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 के द्वारा प्रतिबंधित किया जाएगा। और दोस्तों, इस अधिनियम के अंतर्गत बाल विवाह को दंडनीय अपराध माना गया है। साथ ही बाल विवाह करने वाले वयस्क पुरुष या बाल विवाह को संपन्न कराने वाले इस अधिनियम के तहत दो वर्ष के कठोर कारावास या एक लाख रुपए का जुर्माना या दोनों सजा से दंडित किया जा सकता है, किंतु किसी महिला को कारावास से दंडित नहीं किया जाएगा। इस अधिनियम के अंतर्गत किए गए अपराध संज्ञेय और गैर जमानती होंगे। इस अधिनियम के अंतर्गत अवयस्क बालक के विवाह को अमान्य करने का भी प्रावधान है। तो दोस्तों, यहां पर देखा जाए तो दोनों कथन सत्य है। इससे संबंधित द हिंदू में आई हुई खबर है कि in Udaipur court injunction a new deterrent against child marriages. तो यहां पर इस खबर को आप लोग देखिएगा। अब बढ़ते हैं दूसरे महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। भारत सरकार ने सूडान के खार्तूम में फंसे किस जनजातीय समुदाय को निकालने के लिए ऑपरेशन कावेरी शुरू किया था? तो दोस्तों, इसमें दिया गया है टोडा जनजाति, हक्की-पिक्की जनजाति, और भील जनजाति तथा गोंड जनजाति। तो दोस्तों इसमें उत्तर होगा हक्की पिक्की जनजाति। चूंकि साल 2019 के सैन्य तख्ता पलट के बाद सूडान में उमर अल बशीर की सरकार का पतन हो गया, उसके बाद देश में सशस्त्र गुटों के दो ग्रुप सक्रिय हो गए और इन दोनों ग्रुपों में एक है आरएसएफ यानी रैपिड सपोर्ट फोर्स, जिसका प्रमुख हमदान दगालो है और इसे ही हेमेदेती के नाम से भी जाना जाता है। दूसरा ग्रुप सूडान की सेना का है, जिसका सेना प्रमुख general Abdel Fattah al Burhan है और इन दोनों ग्रुप में देश की सोने की खदान के कब्जे और सत्ता स्थापित करने के लिए संघर्ष जारी है। ऐसे में खार्तूम में हो रही भारी हिंसा में भारत के एक आदिवासी समुदाय की चीखें भी दबी हुई हैं और वह है हक्की पिक्की जनजाति। दोस्तों बता दें कि कर्नाटक के हक्की पिक्की आदिवासी समुदाय के एक सौ इक्यासी से अधिक लोग सूडान की हिंसा में फंसे हुए हैं। असल हक्की पिक्की एक कन्नड़ शब्द है जिसका अर्थ ही होता है पक्षी पकड़ने वाले लोग। यह जनजाति भारत के दक्षिण और पश्चिमी राज्यों में रहती है। इनका निवास स्थान मुख्यतः वन क्षेत्र के पास होता है। यह एक सेमी नोमैडिक ट्राइब्स यानी अर्ध खाना बदोश जनजाति है जो पारंपरिक रूप से पक्षी पकड़ने और शिकार करने वाले लोग होते हैं। दोस्तों 2011 की जनगणना के आधार पर कर्नाटक में हक्की पिक्की की आबादी ग्यारह हजार आठ सौ बयानबे है और ये ज़्यादातर मैसूर, बेंगलुरु, कोलार, हासन, शिमोगा जिले में रहती हैं। उत्तरी कर्नाटक और महाराष्ट्र में इन्हें मेल शिकारी के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों इससे संबंधित जो खबर आई हुई है वह है इंडियन एक्सप्रेस में। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक forgotten tribe and its long walk to Karnataka. तो इस खबर को भी आप लोग देखिएगा। अब बढ़ते हैं तीसरे महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा से सही है? भारतीय नौसेना और रॉयल नेवल फोर्स के बीच द्विपक्षीय अभ्यास अल मोहेद अल हिंदी 2023 के दूसरे संस्करण का समुद्री चरण 23 से 25 मई 2023 को सऊदी अरब के अल जुबैल में आयोजित किया गया। दोस्तों यह कथन एकदम सत्य है। दूसरा कथन है कि अभ्यास का पहला संस्करण मुंबई के पश्चिमी नौसेना कमान में 9 से 14 अगस्त 2021 तक आयोजित किया गया था। दोस्तों यह कथन असत्य हो जाता है। क्यों? क्योंकि पहला संस्करण भी सऊदी अरब के अल जुबैल में ही हुआ था, न कि मुंबई के पश्चिमी नौसेना कमांड में। तो ऐसे में केवल एक कथन, अतः उत्तर केवल एक होगा। इससे संबंधित पीआईबी में आई हुई खबर है दोस्तों। तो दोस्तों यह अल जुबैल में यह आयोजित किया गया है अभ्यास। भारत की ओर से इस अभ्यास में आईएनएस तरकस, आईएनएस सुभद्रा और डोर्नियर मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट ने हिस्सा लिया है। वहीं आरएसएनएफ का प्रतिनिधित्व HMS Bhadrava, Abdul Aziz, MH sixty R Helo और यूएवी द्वारा किया जा रहा है। दोस्तों, समुद्र में आयोजित इस तीन दिवसीय अभ्यास में समुद्री परिचालनों की एक व्यापक पहुंच देखी गई है। तो इस तरह से इस खबर को भी आप लोग देखिएगा। अब बढ़ते हैं चौथे प्रश्न की ओर। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा से सही है? अमेरिका और चीन के बाद भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा तेल उपभोक्ता देश है। तो दोस्तों, अमेरिका और चीन के बाद भारत लगभग पांच मिलियन बैरल प्रतिदिन के साथ दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता देश है। देश में तेल की मांग सालाना तीन से चार फीसदी की दर से बढ़ रही है और इस अनुमान के आधार पर एक दशक में भारत प्रतिदिन लगभग सात मिलियन बैरल की खपत कर सकता है। तो दोस्तों, यहां पर देख सकते हैं कि अप्रैल 2022-23 में तेल आयात निर्भरता लगभग 86.4% थी, जो एक वर्ष पूर्व इसी अवधि में 85.9% थी। दोस्तों, आपको बता दें कि रूस लगातार दूसरे नवंबर 2022 में पारंपरिक विक्रेताओं में इराक और सऊदी अरब को पीछे छोड़कर भारत के लिए शीर्ष तेल आपूर्तिकर्ता बना हुआ है। तो रूस के पास अब भारत के कुल कच्चे तेल आयात की 22 फीसदी भागीदारी है। वहीं इराक की 20.5 प्रतिशत, सऊदी अरब की 16 प्रतिशत भागीदारी है। दूस-, यानी पहला कथन यहां पर सत्य हो जाता है। दूसरा कथन, भारत सरकार कच्चे तेल के आयात पर देश की निर्भरता को कम करने के लिए पेट्रोल में 20 प्रतिशत एथेनॉल सम्मिश्रण, इसको ई ट्वेंटी भी कहा जाता है, को वर्ष 2030 से वर्ष 2025 तक पूरा करने का निश्चय किया है। दोस्तों, यह दूसरा कथन भी सत्य आता है, आंसर इसका सी हो जाता है। यहां पर जो खबर आई हुई है कि PSUs dividend worth at least 300 million dollar stuck in Russia. तो दोस्तों, यहां पर ये जो खबर है भारतीय कंपनियों के लिए, सार्वजनिक तेल की कंपनियों जिसमें ओएनजीसी विदेश, जिसे OVL, Indian Oil, Indian Oil Corporation और भारत पेट्रो रिसोर्सेज की रूसी परियोजनाओं में उनके निवेश से होने वाली कुल 300 मिलियन डॉलर से अधिक की लाभांश आय फंस गई है। तो दोस्तों, इसके पीछे जो महत्वपूर्ण कारण है, रूस के फरवरी 2022 में यूक्रेन पर आक्रमण के बाद भुगतान चैनल से संबंधित मुद्दे। तो दोस्तों, यूक्रेन में युद्ध शुरू होने के तुरंत बाद कई प्रमुख रूसी बैंकों को society for world wide interbank financial telecommunication, जिसे स्विफ्ट कहते हैं, वित्तीय लेन देन प्रसंस्करण प्रणाली से प्रतिबंधित कर दिया गया, जिससे मास्को की वैश्विक भुगतान प्रणाली तक पहुंच की क्षमता गंभीर रूप से सीमित हो गई। यही कारण है कि हमारी इंडियन ऑयल कंपनियों का पैसा यहां फंस गया है, क्योंकि बहुत सारा पैसा निवेश कर रखी है। अब बढ़ते हैं आज के ही प्रश्न से हम लोग, और दोस्तों इसको हम लोग Daily Quiz, सीएनए हर जगह चर्चा किए हैं, इवन प्लेसेस इन न्यूज में भी हम आपको बताए थे। और देखिए सीधा सीधा प्रश्न आया हुआ है वर्ष 2023 में कि Bulgaria, check Republic, Hungary, Latvia, Lithuania, Romania उपर्युक्त में से कितने देशों की सीमाएं यूक्रेन की सीमा के साथ साझा करती हैं। दोस्तों मैंने आपको पहले भी बताया था कि यूक्रेन मुद्दा बहुत ही गर्म है, तो इस क्षेत्र की मैपिंग आप लोग खूब अच्छे से करिएगा। और देखिए सीधा सीधा प्रश्न आ गया है, यहां पर यही पूछा जा रहा है कि यूक्रेन को स्पर्श करने वाले राज्य कौन-कौन से हैं। तो दोस्तों यहां पर दिया है Bulgaria, check Republic, Hungary, Latvia, Lithuania, Romania. दोस्तों लाटविया, लिथुआनिया, अब देखिए ये दोनों क्या हैं, यह बाल्टिक स्टेट कहते हैं। तीन देश हैं, इस्टोनिया, लाटविया, लिथुआनिया, ये तीनों जो है इनको बाल्टिक स्टेट कहते हैं। तो ऐसे में ये दो तो कट हो गए। अब बचा बुल्गारिया, चेक रिपब्लिक, हंगरी और रोमानिया। तो दोस्तों यह देख सकते हैं कि रोमानिया के नीचे बुल्गारिया पड़ेगा। थोड़ा सा मानचित्र देखते हैं तो और आसान हो जाएगा। ये देख सकते हैं ये यूक्रेन है और यहां पर देख सकते हैं ये रोमानिया है, रोमानिया के नीचे बुल्गारिया है, तो बुल्गारिया भी कट हो गया। और चेक रिपब्लिक की बात की जाए तो वो तो यहां पर है, वह कि यूक्रेन को टच ही नहीं करता। तो यूक्रेन को देख सकते हैं रूस टच कर रहा है, बेलारूस कर रहा है, पोलैंड कर रहा है, स्लोवाकिया कर रहा है, हंगरी कर रहा है, रोमानिया कर रहा है, माल्दोवा कर रहा है। तो इसमें उत्तर क्या हो गया, रोमानिया और हंगरी, यानी कौन सा तीसरा और छठवां, यानी केवल दो युग्म ऐसे हैं, यानी केवल दो देशों की सीमाएं यूक्रेन के सीमा के साथ साझा करती हैं। अतः उत्तर क्या हो गया, ए हो गया। और यह सीधा प्रश्न आया हुआ है और यह क्लास से ही प्रश्न आया है, इसीलिए आप लोगों को कहता हूं कि आप लोग Daily Quiz और जो ये मैपिंग कराता हूं इसे आप लोग जरूर देखा करिए। और इसे भी देखिए अन्य देशों को भी कि चेक रिपब्लिक कहाँ है, यह लैंड लॉक्ड कंट्री एक तरह से देखा जाए मानचित्र में अगर देखोगे तो यह क्या है, लैंड लॉक्ड हो गई कि नहीं। तो इस तरह से भी देखा करिए कि यूरोप की कौन-कौन से देश लैंड लॉक्ड हैं, स्थल अवरुद्ध देश हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों Fact of the Day में अदालती कार्रवाई की लाइव स्ट्रीमिंग। यहां पर देख सकते हैं कि पहली बार लाइव स्ट्रीमिंग का प्रयोग करने वाली हाई कोर्ट जो थी वह गुजरात हाई कोर्ट थी 27 अक्टूबर 2020 को। तो यहां पर देख सकते हैं कि only 9 of 25 high court live stream proceeding, यानी 25 हाई कोर्ट में से केवल 9 ऐसी अदालतें हैं जो यह प्रयोग कर रही हैं। यानी 5 साल बाद सुप्रीम कोर्ट ने एक ऐतिहासिक फैसले में अदालती कार्रवाई के लाइव स्ट्रीमिंग के महत्व को रेखांकित किया है और इसे खुले न्याय और खुली अदालतों के सिद्धांत का विस्तार दिया है। देश के 25 उच्च न्यायालयों में से केवल नौ ने जनता के लिए अपने आभासी दरवाजे खोल दिए हैं। तो सुप्रीम कोर्ट में ही लाइव स्ट्रीमिंग केवल संवैधानिक मामलों तक ही सीमित है। तो दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश why we Chandrachud का कहना है कि हाल ही में उच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीशों से उन्होंने अपील की है कि वे लॉकडाउन के दौरान वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग को सक्षम करने के लिए लगाए गए बुनियादी ढांचे को भंग ना करें और यह महामारी तक ही सीमित नहीं था, इसे हम और आगे बढ़ाने का प्रयास करेंगे। क्योंकि कानून और न्याय मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार जिला अदालतों ने 31 मार्च तक लॉकडाउन की शुरुआत से लेकर के एक करोड़ नब्बे लाख चौवन हजार छह सौ तेईस मामलों की सुनवाई के लिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का इस्तेमाल किया। वहीं उच्च न्यायालयों के मामले में यह करीब 80 लाख मामले इसमें शामिल थे। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि गुजरात हाई कोर्ट ने इसमें शुरू किया लाइव स्ट्रीमिंग, उसके बाद कर्नाटक हाई कोर्ट ने किया, फिर मेघालय में भी किया और इस तरह से आप देख सकते हैं कितनी तेजी से व्यूअर्स बढ़ रहे हैं। यह देख सकते हैं, यह जो है, ये देख सकते हैं कि गुजरात उच्च न्यायालय में एक दशमलव दो चार लाख ग्राहक और एक दशमलव नौ करोड़ व्यूज प्राप्त किए थे। तो इस तरह से इस पर प्रतिबंध की बात अगर की जाए तो लाइव स्ट्रीमिंग और अदालती कार्रवाई की रिकॉर्डिंग के लिए आदर्श नियम कहते हैं कि वैवाहिक मामलों, बच्चे को गोद लेने, बाल हिरासत, यौन अपराधों, बाल यौन शोषण और कानून के साथ संघर्ष करने वाले किशोरों से संबंधित मामलों को लाइव स्ट्रीमिंग से बाहर रखा जाना चाहिए। हाल के एक पत्र में बार काउंसिल ऑफ दिल्ली में नामांकित एक वकील ने सीजेआई से अनुरोध किया है कि वे सुप्रीम कोर्ट के सभी कोर्ट रूम में कार्रवाई के लिए लाइव स्ट्रीमिंग पर विचार करें और शेष अदालतों में इसके कार्यान्वयन को गति देने के लिए उच्च न्यायालय और जिला अदालतें उचित हस्तक्षेप करें। और पत्र में कहा गया है कि लाइव स्ट्रीमिंग से दूर दराज के क्षेत्रों के वादियों को भी अदालत में शारीरिक रूप से आए बिना अपने मामले में कार्रवाई का पालन करने में मदद मिलेगी और इस प्रकार पारदर्शिता और न्याय तक पहुंच होगी। अब दोस्तों, आज के लिए आप लोगों के लिए पहला प्रश्न है कि भारत की कुल जनसंख्या में जनजातियों का प्रतिशत कितना है, यानी कितने प्रतिशत जनजातियां भारत में पाई जाती हैं। दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि रूस को कितने देशों की सीमाएं स्पर्श करती हैं, उन सभी देशों के नाम आपको बताना है। तो इस तरह से आज का अंक यहीं समाप्त करते हैं। आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा। यदि अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।